हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ बहुत ही बेसिक से cake की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये है vanilla sponge cake. अगर आप बिगनर हैं या पहले आपने कभी cake ट्राई किया है, बीच से cake बैठ जाता है या कच्चा रह जाता है या थोड़ी देर बाद ही बैटर निकल कर बाहर गिरना शुरू हो जाता है, तो ये रेसिपी आपके लिए है, क्योंकि इसमें मैंने पूरे टिप्स और ट्रिक्स के साथ इस cake की रेसिपी को आपके साथ शेयर किया है। तो रेसिपी को बिल्कुल पूरा देखें, आप भी बेकरी से भी बढ़िया इस तरह का cake बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले cake टिन को ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। इसमें मैंने बटर पेपर भी लगाया है। अगर आप बटर पेपर नहीं लगाना चाहते तो चारों तरफ अच्छे से ऑयल से ग्रीस करके मैदा छिड़क लें। इसे साइड में रख देंगे। एक बोल में डालेंगे आधा कप पाउडर शुगर। ये 125 ml का कप है। मिक्सी में सिंपली चीनी को पीस कर उसका पाउडर बना लें। इसमें आधा कप दूध डालेंगे। ये बहुत गर्म या ठंडा नहीं होना चाहिए, रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। इसमें वन फोर्थ कप ऑयल डालेंगे। मैं ऑलिव ऑयल ले रही हूँ, आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जिसमें अपना कोई फ्लेवर ना हो, यानी कि जैसे सरसों का तेल होता है ना, वो नहीं आप इसमें ले सकते। अभी हम इसमें डालेंगे half teaspoon vanilla essence. Vanilla essence से क्या होता है, cake में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। अगर आप नहीं डालना चाहते तो आप स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि एग वाले केक्स में ना ये डालना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से ऑयल, पाउडर शुगर और दूध को हमने मिक्स कर लिया। ये हमारे वेट इंग्रेडिएंट्स रेडी हैं। अब हम इसमें डालेंगे अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स। तो छलनी लगाएंगे और इसमें सबसे पहले डालेंगे एक कप मैदा। ये 250 ml का कप है और ये 150 ग्राम मैदा है। अगर आपके पास मेजरिंग कप्स नहीं है तो आप एक कटोरी सेट कर लें और उसी से सारा मेजरमेंट लें। अब इसमें दो पिंच सॉल्ट डालेंगे, नमक। इससे क्या होता है, हर मीठी चीज़ का फ्लेवर बढ़ जाता है। वन टीस्पून बेकिंग पाउडर डालेंगे और वन फोर टीस्पून डालेंगे बेकिंग सोडा, जिसे मीठा सोडा भी कहते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से छानेंगे। इस तरह छानने से क्या होता है, बैटर में एयर भर जाती है और हमारा cake बहुत बढ़िया से राइज होता है। अब एक स्पैचुला से इन सारी चीज़ों को फोल्ड करेंगे, बहुत ही धीरे धीरे मिक्स करेंगे। ये देखिए, बहुत ही जेंटली मिक्स करना है। ये देखिए, आपका cake किस तरह से फूला है वो इसी पे डिपेंड करता है कि आपने बैटर को किस तरह से मिक्स किया है। ये देखिए, मैंने कट एंड फोल्ड मेथड से ये देखिए एक ही डायरेक्शन में बहुत ही धीरे धीरे मिक्स किया है। अब इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए मैंने ये हाफ कप दूध लिया है। ये भी नॉर्मल टेम्परेचर पे है, रूम टेम्परेचर पे है। बहुत ठंडा या बहुत गर्म दूध नहीं लेना है। इसे भी इसी तरह से मिक्स कर लेंगे। बैटर बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। बिल्कुल रिबन लाइक कंसिस्टेंसी होनी चाहिए इसकी।
तो इसे भी हम इसी तरह से एक ही डायरेक्शन में कट एंड फोल्ड मेथड से बहुत ही हल्के हाथों से धीरे धीरे मिक्स कर लेंगे। ये बचा हुआ दूध भी हम इसमें ऐड कर देंगे। अभी बैटर थोड़ा सा गाढ़ा है, दूध आपको कम या ज़्यादा लग सकता है, ये डिपेंड करता है आपके बैटर की कंसिस्टेंसी पे। पहले मैंने आधा कप दूध यूज़ किया था ना, जब मैंने ऑयल के साथ मिक्स किया था, और आधा कप मैंने अभी डाल दिया, तो टोटल मैंने इसमें एक कप दूध यूज़ किया। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, इस तरह की रिबन लाइक कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब इसमें हम डाल देंगे वन टीस्पून विनेगर, क्योंकि जो हमने इसमें सोडा डाला है ना, उसे रिएक्ट करने के लिए थोड़ी सी खट्टी चीज़ चाहिए होती है। अगर आपने दही डाला है तो आपको विनेगर डालने की ज़रूरत नहीं है, या आप इसमें लेमन जूस, नींबू का रस भी डाल सकते हैं। इसे भी हल्के हाथों से बस एक बार मिक्स कर लेंगे और अब इस बैटर को हम डाल देंगे cake टिन में। अगर आप इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स या टूटी फ्रूटी ऐड करना चाहते हैं तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। तो हम ये इसे बैटर को इसमें ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ये देखिए सारा बैटर इसमें हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। आज मैं इसे अवन में बेक कर रही हूँ तो उसे 180 डिग्री सेल्सियस पर 10 मिनट के लिए प्री हीट कर लेंगे। अगर आप कढ़ाई, पतीले या कुकर में बेक करें तो उसे भी मीडियम हीट पर 10 मिनट के लिए प्री हीट कर लें और नीचे आप थोड़ा सा नमक या सैंड, बालू, रेता बिछा सकते हैं ताकि हीट इवनली स्प्रेड हो। ये सारा मैंने इसमें ट्रांसफ़र कर लिया। अब इसे थोड़ा सा हम टैप कर लेंगे ताकि इसमें कोई एयर बबल ट्रैप हो ना तो वो निकल जाए। ये देखिए इस तरह से पटक कर दो तीन बार टैप कर लेंगे। अब मैं इसे अवन में रख दूँगी 180 डिग्री सेल्सियस पर 30 मिनट्स के लिए। और अगर आप कढ़ाई या कुकर में बेक करें तो आप बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे बेक करेंगे 45 टू 50 मिनट्स तक। ये देखिए ये अच्छे से बेक हो चुका है। एक टूथपिक या नाइफ़ इंसर्ट करके इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल क्लीन निकली है टूथपिक। अब इसे हम आधा घंटा ठंडा होने देंगे। गरम cake को कभी भी डीमोल्ड ना करें। अब ये अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब एक नाइफ़ से इस तरह से चारों तरफ इसकी साइड्स को, एजेस को क्लीन कर लेंगे। अब एक प्लेट में इसे इस तरह से टैप करेंगे और डीमोल्ड कर लेंगे। तो देखा आपने इसे बनाना कितना आसान है। अगर आप बिगनर हैं तब भी आप इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। इस बटर पेपर को धीरे से इस तरह से निकाल लेंगे। अगर आपने बटर पेपर नहीं लगाया है और उसे ऑयल से ग्रीस किया है ना cake टिन को और उस पर चारों तरफ मैदा छिड़का, तब भी आपका cake इजीली डीमोल्ड हो जाएगा। अब मैं आपको इसे सीधा करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया ये हमारा sponge cake बना है। अब मैं आपको इसे काट के दिखाती हूँ। बहुत ही बढ़िया ये cake बना है। ये देखिए काटने से ही पता चल रहा है कि ये कितना सॉफ्ट बना है।
आप ज़रूर इस cake की रेसिपी को घर पर ट्राई करें, आपका भी cake बहुत ही बढ़िया बनेगा। मैं आपको एक पीस पास से दिखाती हूँ, ये देखिए कितना स्पंजी बना है, बहुत ही सॉफ्ट बना है और बहुत ही मॉइस्ट। बेकरी से भी बढ़िया cake आप घर पर बना सकते हैं। ये देखिए, अगर आप पूरी टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करेंगे ना तो आप बेकरी से भी बढ़िया cake घर पर बना सकते हैं। आपको ये cake की रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर लिखकर बताएँ। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करें। Thanks for watching.